Hello, good morning, good afternoon. So आप सभी फ्रेंड्स कैसे हो? I hope बहुत अच्छे होंगे और हम भी बहुत अच्छे हैं। सो फ्रेंड्स आज है देवठान, तो देवठान है तो पूजन के लिए मैं रेडी हो रही हूँ। और आज मैं गई थी अपना आईब्रो सेट करवाने, आईब्रो बनवाने। बहुत टाइम से, दो तीन मंथ हो गए जब से आईब्रो नहीं बनवाया, तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, बहुत हैवी हो रही है, बड़ी बड़ी। तो मैं आईब्रो सेट करवाने गई थी लेकिन पार्लर नहीं खुला। एक दिन और गई थी, जब भी पार्लर नहीं खुला, मेरी किस्मत ही ख़राब है। और यहाँ देखिएगा, अपने बालों को कॉम नहीं करूँगी, अपना क्लेचर लगा लिया है, मेकअप कर लिया है, दो चिमटियाँ लगा ली हैं। तो बाल कॉम करने के बाद पता नहीं मुझे अच्छा नहीं लगता है कॉम करने के बाद, बस मुझे ऐसे ही धोने के बाद ऐसे ही छोड़ दो, मुझे ऐसे बाल बहुत पसंद आते हैं, तो रियलिटी में अच्छे लगते।
तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो मैं रेडी हो गई हूँ। तो आप सबको हैप्पी देवठान। आज देवठान है और देवठान की पूजा के लिए मैं रेडी हुई हूँ। और दुग्गू खड़ा हुआ है, तो दुग्गू भी अभी एक मैंने उसको टी शर्ट पहना दी थी, बट फिर से दोबारा से पहनने की बोल रहा है, मतलब दूसरी, तो उसको पहना देते कौन सी पहनना है। आप लोग हमारे ब्लॉग पर बने रहिएगा। तो ये अभी तक नहाए नहीं है, शाम हो गया, रात हो गया और नहाए नहीं है। और ये लड़का, ये लड़का उदम कर रहा है, ये देखो इनका डांस। तो जाओ पापा को खड़ा करो, ये बोलो पापा जाओ जल्दी।
जाओ जल्दी।
हम्म, तो चलो मैं अपना काम करती हूँ।
सो हस्बैंड को भेज दिया है नहाने के लिए और यहाँ मैंने पोछा लगा दिया है। यहाँ डुग्गू को वही टी शर्ट पहना दिया फिर से, जो मैंने मतलब नया ही पहनाया था, लेकिन मना कर रहा था कि मुझे रेड वाला टी शर्ट नहीं पहना है। मैंने कहा तूने पंद्रह बीस मिनट पहन लिया, अब और कपड़े गंदे मत कर बेटा, अब इसी को पहन ले। तो उसने फिर पहन लिया। यहाँ मैंने पोछा लगा दिया है, गन्ने रखे हुए हैं तो साफ़ सुथरा कर दिया है। पूजा यहीं पर होगी। पूजा किस किस के यहाँ होती है मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन।
मिल गया मम्मी? ठीक है लाओ। तो गोबर मिल गया।
तो माँ जी गई थी गोबर लेने, भैंस का, गाय का तो मिला नहीं, लेकिन गाय का होता है गौ माता का, लेकिन भैंस का मिल गया तो भैंस का ही लेके आ गई। तो हमारे यहाँ चौकपुर के ही मतलब चौक आटे का पूरते हैं, जो भी कुछ भी फेस्टिवल होता है, होली दिवाली या कुछ भी त्यौहार हो, तो गोबर का चौक पुर के फिर उसके ऊपर आटे का। और मुझे चौक बनाना ज़्यादा अच्छे से तो नहीं आता है, जैसे आता है वैसे मैं बता दे रही हूँ। मेरे सामने तो किसी ने नहीं बनाया, अपने घर पे भी मैं बनाती थी और यहाँ पे भी कोई मुझे मतलब सिखाया नहीं है किसी ने, जैसा आता है वैसा मैं बना दे रही हूँ। तो वैसे रंगोली भी बनाई जाती है देवठान के दिन और पता नहीं क्या क्या किया जाता है। और इतना मुझे टाइम नहीं था क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब थी ना, ओके बेटा, खोल रही हूँ। मेरी तबीयत ख़राब थी तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं था मेरे पास, इसलिए मैंने रंगोली मतलब नहीं बनाई है। तो ठीक है, जैसा हो रहा है वैसा कर लेते हैं।
और बेटा बाहर गेट पे खड़ा है क्योंकि मॉर्निंग में मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ और ये इवनिंग का मतलब नाइट का ही ब्लॉग है। इवनिंग के सात आठ के बीच का ही है तो उस टाइम पूजा हो रही थी। और यहाँ देखिएगा हमने चारों तरफ़ ऐसे बाँध के ऊपर गन्ने लगा दिए हैं। तो हमने तैयारी कर दी और अब बना लेते हैं कुछ पूजन के लिए। तो खीर बनाएँगे तो खीर बनाने के लिए हम दूध रख रहे हैं और इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल रहे हैं। तो खीर कोई ज़्यादा नहीं खाएगा, थोड़ी सी खाएगा तो खीर बना ले रहे हैं, ठीक है। और आप लोग भी हमारे यहाँ आज खाना खाने आ जाइएगा। और तबीयत ख़राब थी, सुबह से अब खड़ी हुई, जब कहीं नहाया मैंने और जब कहीं पूजन के लिए मतलब ये बना रही हूँ पुआ, खीर, पूड़ी और सब्ज़ी सुबह की रखी है तो हम उसी से खा लेंगे। और हमने फिर ये भी किया था चटनी, प्याज प्याज की चटनी मतलब टमाटर वगैरह डाल के बनाते हैं ना, वही चटनी बनाई थी। और फिर हरी मिर्ची भी नहीं थी, गुस्सा आ रहा था, हरी मिर्ची भी नहीं थी। बीच में देखा मतलब छौंक दी थी चटनी, प्याज, टमाटर डाल दिया, हरी मिर्ची देखी तो हरी मिर्ची नहीं थी, लाल मिर्ची डालना पड़े। मतलब आज मैं बीमार हो गई तो घर के रागता सब ख़राब हो गए। और लेडीज़ मतलब किचन में रहती है, घर घर में रहती है पूरे में ही मतलब किचन में काम करती है तो उसको सब पता रहता है। आज मैंने काम नहीं किया तो पता ही नहीं, मम्मी को भी नहीं पता, सासू माँ को क्या है क्या नहीं। तो मैं मंगा लूँगी सुबह ही। और यहाँ मम्मी ने ही चूल्हा वूल्हा जैसे साफ़ किया वैसे कर दिया। बस मैं तो नहा के आ गई और अपना ये खाना पीना बनाने लगी भगवान जी के लिए। तो ये पुआ है, इसमें मैंने पानी और मीठा गुड़ घोरा था और आटा, तो तीन चीज़ मिक्स की है और ये इससे पुआ बनता है हमारे यहाँ। और आप लोग को बता ही चुकी कि हमारे यहाँ कढ़ाई पहले मतलब कुछ भी बनाओ तो पुआ बनाया जाता है कढ़ी कढ़ाई में तो पुआ बनाऊँगी। तो आप लोग देखो। और मैं यहाँ बातियाँ बटने लगी बातियाँ, तो ये बातियाँ हैं। तो वैसे मैं गोल वाली बातियाँ बनाती थी। और ये हस्बैंड अभी भगोने में गर्म पानी किया था तो भगोना यहीं रख गए हैं। बहुत गुस्सा आता है इन पर कि एक ना एक काम डाल जाते हैं फिला फिला के। अभी अभी मैंने पोंछा लगाया और वैसे ही फ्लोर बहुत बेकार सा हो रहा है क्योंकि पुताई उताई हुई है तो छूट ही नहीं रहा था, ये वाइट वाइट हो गया, ऐसा लगता है इसमें झाड़ू पोछा ही नहीं हुआ है। लेकिन रोज़ झाड़ू पोछा कर कर के परेशान हो गए। अब टाइल थोड़ी तो छुटा दे, टाइल पे गिरा था वो तो साफ़ हो गया, लेकिन इस पे से साफ़ नहीं हो रहा। तो पता नहीं इसे छुटाने के लिए कुछ आता है तो आप लोग मुझे ज़रूर बताना कमेंट में। अब मुझे तो पता नहीं ये पेंट साफ़ करने के लिए कुछ आता है ज़मीन पर। और यहाँ देखिएगा ऑयल और मैंने बाती लंबी वाली बटी है क्योंकि हस्बैंड ने बोला था कि लंबी वाली बाटी बाती होती है। मैं बाटी बोल रही हूँ, बाटी तो खाने खाने वाली होती बातियाँ, ठीक है। तो यहाँ देखो मैं सबसे पहले पुआ बनाने लगी कढ़ाई में और मेरे साइड में रख दिया है आटा गूँथ के।
तो आटा भी गूँथ गया और गूँथ लिया मैंने और यहाँ पुआ बना ले रही हूँ और बस अब पूजा ही होने वाली है। कैसे क्या पूजा होती है आप लोग भी देख लीजिएगा। लेकिन आज बहुत बड़ी गड़बड़ भी हो गई साथ में पूजा के साथ में, क्योंकि हर बार ससुर जी रहते थे साथ में, वही पूजा करते थे घर में, वही थे बड़े, तो मुखिया करके वही थे। तो यहाँ पुआ सीख रहे हैं तो मुखिया बड़े थे, मुखिया थे करके अब पता है, उनको ही पता होगा कैसे पूजा पाठ होती है। और हस्बैंड को तो इतना नॉलेज नहीं, मुझे तो इतना नॉलेज भी है थोड़ा बहुत पूजा पाठ के बारे में, लेकिन उनको तो बिल्कुल ही नॉलेज नहीं है। पूजा करते में मेरी तो लड़ाई सी हो गई उनसे। मैंने कहा पूजा हो रही है, लड़ाई मत लड़ो, यहाँ बना लिया पूजन के लिए और यहाँ कंडा जला रहे हैं अग्यारी के लिए, और फिर रख दिया था कंडा जलाने अग्यारी के लिए। फिर हम यहाँ बै मतलब बैठ गए थे, थोड़ा रेस्ट करने लगे। हमने कहा क्योंकि हमारी तबीयत भी ख़राब थी तो हम वॉमिटिंग वगैरह आ रही थी, तो फिर हम सुबह वैसे दवा, अब मैं कुछ नहीं बोल रही तो वैसे ही हँसी मजाक कर रहे थे, मस्ती कर रहे थे थोड़ा सा, कुछ नहीं ऐसा तो हर कोई करता है। और यहाँ देखो, और मेरे घर में एक खासियत, मुझे बहुत गुस्सा आने लगा है, घर में कितना भी झाड़ू पोछा कर दूँ फिर भी घर में धूल मिट्टी आती है और पैर इतने गंदे हो जाते हैं बहुत ज़्यादा। देखो अभी तैयार हुई, दो तीन बार राउंड लगाए और पैर हो गए गंदे, और अभी अभी नहा के आई थी। यहाँ देखो अब मैं आराम कर आई और बैठ भी आई, और अब बना ले, मतलब अब मैंने मतलब पूजन के लिए थाली लगा रही हूँ। तो थाली में बस मैंने पांच जोड़े लगाए हैं पूड़ियों के, और बहुत बड़ी गड़बड़ हो गई, कैसे क्या पूजा करनी थी वो वैसे नहीं हो पाई। हर बार पापा करते, लेकिन बाद में याद आई थी कि कैसे की जाती है। और यहाँ देखिएगा, और नारियल भी नहीं हम ला पाए थे, तो हमने सूखा नारियल रखा था वही घर पे, वही हमने फोड़ लिया था। और यहाँ मतलब दिए जला के डुग्गू ने रख दिए, पांच दिए हैं और ये और एक चौक पे रख दिया, ठीक है। तो डुग्गू ये सूखा नारियल लाया है, क्योंकि हम वैसा वाला नारियल ला ही नहीं पाए थे फोड़ने वाला, तो फिर हमने यही फोड़ दिया था। यहाँ मम्मी, हम चार ही लोग हैं घर में, हाँ जेठ जी भी हैं, खैर उनकी भी तबीयत ख़राब सी है, वो भी सो गए हैं। वो तो खैर पूजा पाठ करते ही नहीं हैं, और वो तो अपना अलग ही रहते हैं, उनकी माँ वाइफ वगैरह नहीं रहती हैं साथ में, उनकी वाइफ अलग रहती है। अब उनकी स्टोरी क्या बताऊँ, बहुत लंबी है। तो उनकी वाइफ उनके साथ नहीं रहती हैं, तो वो अकेले हैं, तो अकेलापन महसूस करते हैं, इसलिए वो अकेले ही रहते हैं। तो यहाँ देखिएगा हम चार लोग हैं और पूजा कर रहे हैं। और हस्बैंड को मैंने सिखाया ऐसे अगरबत्ती लगाई जाती है क्या, तो गुस्सा यही कर रहे थे, लेकिन मैंने कट कर दिया था। अब पैर ऐसे बैठे थे और इस तरीके से अगरबत्ती लगाई उन्होंने, मुझे बहुत गुस्सा आया कि पूजा ऐसे की जाती है, कैसे भी खड़े रहो, कैसे स्टाइल में डिजाइन अरे वाह, आजकल का ज़माना। फिर मैंने कहा नारियल भी ऐसे, तब वो बैठे अच्छे से पालथी मार के, तब कहीं उनने नारियल फोड़ा। मैंने उनको बहुत सुना दी यहीं पे सच में। और यहाँ पूजा पाठ हो गई और ये दे रहे हैं डुग्गू और हस्बैंड परिक्रमा, तो हो गई हमारी पूजा। और क्या बोलते हैं, उठो दे बैठो दे, वो क्या बोलते हैं, वो गलती हो गई थी, वो पता नहीं कैसे इन्होंने बोला था, पापा तो कुछ अलग तरीके से करते थे, पता नहीं इकट्ठा सामान रख के फ्रूट वगैरह भी नहीं ला पाए थे, तो आधी अधूरी सी पूजा रह गई। अब जैसी हो गई, गलती हो गई, अब क्या करें। तो यहाँ बाहर मैं दीपक रखने चल दी, दिए रखने चल दी। अब दीपक मेरे हस्बैंड का नाम है तो दीपक नहीं बोलूँगी, <laughs> सॉरी सॉरी। तो दिए हैं तो हमारे यहाँ बस स्त्रियाँ अपने पतियों के नाम नहीं लेती हैं। अब जहाँ लेती हूँ वहाँ लेती हूँ, लेकिन हमारे यहाँ नहीं लेती हैं, इसलिए मैं नाम नहीं लेती हूँ। और बोलते हैं कि पति की आयु कम हो जाती है हमारे यहाँ, बोलते हैं भारत में, फिर पता नहीं। और यहाँ फिर मैं दिए ये लगा के फिर फ्री होके खाना खाने लगी। खाना खा नहीं रहा था, एक रोटी लाई थी और डुग्गू की आधी पूड़ी थी, उसमें भी उसके बाद उल्टी हो गई थी, मुझे बहुत वॉमिटिंग हुई थी।